विश्व स्वास्ति संगठन की मुख्य व्यग्यानिक डॉक्टर स्वाम्या स्वामिनाथन ने कहा है कि कुरोना संक्रमण के डर से इस्कूल बंद रखना सही फैसला नहीं है इससे पिछले दो सालों से बच्चों का संग्यानात्मक और समाजिक विकास बंद हो चुका है डॉक्टर स्वाम्या के मुताबिक बच्चों को कुरोना से उतना खत्रा नहीं है जितना उनके मानसिक विकास रुकने से है उन्होंने कहा है कि डबलू एचू और यूनिसेफ ने हमेशा से ही कहा है कि बंद करने के क्रम में स्कूल सबसे आखिर में आना चाहिए और खुलने के क्रम में सबसे पहले उनका कहना है कि दो साल में कोरोना संक्रमन में यह देखा गया है कि यह बच्चों को सबसे कम प्रभावित कर रहा है अगर बच्चों को होता भी है तो उन्हें यह जादा बिमार नहीं करता लेहाजा जरूरी एहतियात के साथ इसकूल खोले जा सकते हैं डॉक्टर स्वामिनाथन ने कहा कि इसके लिए लोगों और सरकारों को विचार करने की जरूरत है क्योंकि omicron कोरोना का आखरी वेरियंट नहीं है ऐसा संभव है कि भविश में इसके और वेरियंट सामने आए ऐसे में अभी से तयारी करने की जरूरत है कि अगर भविश में फिर से केस बढ़ने लगे तो हमें क्या एक्षन लेना चाहिए पहले क्या बंद करना चाहिए शुरू से ही WHO और UNICEF ने कहा है कि स्कूल हमेशा खुले रहने चाहिए क्योंकि हम जानते हैं कि बच्चों की केवल पढ़ाई ही नहीं बलकि संपूर्ण विकास भी स्कूल में होती है पिछले दो सालों में इसका बहुत नुकसान हुआ है यह नुकसान लंबे समय तक जहेला जाने वाला नुकसान है दुनिया भर की सरकारों को हमारी सला है कि जहां तक संपह वो इसकूल खुले रखें उन्होंने आगे कहा कि अभिभाब को का सवाल है कि क्या वैक्सिनेशन के बिना बच्चों को इसकूल भेजना सुरक्षित होगा तो जबाब है कि हाँ हम भेज सकते हैं क्योंकि दो सालों से जो हम संक्रमण को देखते आ रहे हैं इसमें एक चीज जो सबसे अच्छी सामने आई है वो यह है कि बच्चे अगर संक्रमित हो भी जाएं तो जादा बिमार नहीं होते बिरो रिपोर्ट न्यूस्विंग तो जब भी जब करते हैं Gjerdi is a small place and we have like very less facilities in terms of you know education and this kind of infrastructure it came to our mind that basically there should be good opportunities for the students of Gjerdi those who are leaving the town and going outside for you know studies there higher studies and their education. I wanted my son to start with the coding classes so I researched it online I got through all the reviews and everything then I got in touch with the white hat representatives and I was very happy with the progress and all how he was doing so then I thought that why not to implement it in our schools so that all the students are able to learn you know this thing. I started coding because we can make our thoughts real we can interact with the मिठाद जन्यूर्ट एपिए अफिक एटाट एट स्ग्री छेटान ऑट अट प्रॉजार्व को लेडिर एगई खाल जब है कि एट फ्ट वीडियर आड बाद है लिक या विल एटे इताय। है अगिद्वार्ट एट एंट वन एलगी को अवीडियर वन रह इंट इन विखने झाल झाल